Hello Dosto, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको व्हाट्सएप की एक न्यू ट्रिक के बारे में बताऊंगा जो आपको 2021 में पता होना चाहिए। बहुत ही कमाल की और यूनिक ट्रिक है, आपको जरूर से पसंद आएगी, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर यहाँ पर मेरा नाम लिखा हुआ है जो देखने में बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। अगर कोई बंदा देखेगा तो एक बार तो जरूर पूछेगा, भाई तूने अपना नाम मोबाइल की होम स्क्रीन पर कैसे लिखा है। और दोस्तों इस नाम पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। यानी कि जो भी बंदा देखेगा एकदम से चौंक जाएगा और एक बार पूछेगा भाई तूने ये कैसे किया है। जैसे कि आप देख सकते हैं व्हाट्सएप ओपन हो रहा है। अब यहां पर दोस्तों आप कोई भी एप्लीकेशन सेट कर सकते हैं और आप जो भी एप्लीकेशन सेट करेंगे और अपने नाम पर क्लिक करेंगे तो वही एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। मैंने यहां पर व्हाट्सएप सेट कर रखा है, तो ये ट्रिक आप कैसे यूज करेंगे? तो इसके लिए दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। इस एप्लीकेशन का नाम है सिंपल टेक्स्ट विजिट। इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इस एप्लीकेशन को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इसे ओपन करना है एक बार, इसके बाद इसके अंदर कुछ भी नहीं करना है, आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद मोबाइल के स्क्रीन पर एक सेकंड के लिए दबाना है। इसके बाद आपको यहां पर विजिट्स में चले जाना है। इसके बाद यहां पर दोस्तों सिंपल टेक्स्ट एप्लीकेशन को आपको ढूंढ लेना है। आप देख सकते हैं एनी टेक्स्ट विजिट, ये एप्लीकेशन का यहां पर विजिट आपको मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, हो सकता है आपके मोबाइल पर अगर आप एक बार क्लिक करेंगे तो ये होम स्क्रीन पर आ जाएगा। अगर एक बार क्लिक करने पर होम स्क्रीन पर नहीं आता है तो आपको एक सेकंड के लिए इस पर दबाना है और इसको इस तरह से उठाकर होम स्क्रीन पर लेकर आ जाना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहां पर आपको एक बार इस टेक्स्ट पर क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आपके सामने कई सारे ऑप्शन आ जाएंगे। अब यहां पर आपको ध्यान से देखना है, कुछ सेटिंग करना होगी तो ही आपके फोन में होम स्क्रीन पर आपका नाम आएगा और व्हाट्सएप ओपन होगा। ठीक है, अब यहां पर आपको यूअर टेक्स्ट पर क्लिक करके यहां पर आपको अपना नाम लिख देना है। यहां पर आप किसी और का नाम लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं जो आपको लिखना है और ओके कर देना है। इसके बाद यहां पर एक्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहां पर आपके मोबाइल की सभी एप्लीकेशन और सेटिंग्स आ जाएगी। अब जो भी एप्लीकेशन आपको सेट करना है आपको एक बार उस पर क्लिक करना है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कई सारी एप्लीकेशन है, यहां पर मैं व्हाट्सएप को सेट कर देता हूं। इसके बाद दोस्तों यहां पर आप फाउंड स्टाइल चेंज कर सकते हैं, आपको कई सारी फाउंड स्टाइल देखने के लिए मिल जाएगी। ठीक है, यहां पर दोस्तों पावर चली गई है, फिर भी हम वीडियो को कंटिन्यू रखेंगे।
यहाँ पर दोस्तों आपको कलर का ऑप्शन मिलता है, आप कलर चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर फाउंड स्टाइल की जो साइज है वो आप बढ़ा दीजिए, यहाँ पर हम कर देते हैं इसको 50, ठीक है, ये 50 हो चुकी है, इसे ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर जो फाउंड स्टाइल मैंने चेंज की थी, ये वाली की थी, ये यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्या करना है, कुछ नहीं करना है, आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा नाम आ चुका है। अब आप इसे कहीं पर भी सेट कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। अगर दोस्तों आप कोई एमआई का फोन यूज कर रहे हैं तो आपको इस एप्लीकेशन को कुछ और परमिशन देना है। आपको एप्लीकेशन पर एक सेकंड के लिए दबाना है, ऐप इन्फो में जाना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऑटो स्टार्ट की परमिशन ओके कर देना है, अदर परमिशन में जाना है और यहाँ पर सभी परमिशन को आपको अलाउ कर देना है, तो ही ये एप्लीकेशन एमआई के फोन में काम करेगी, ठीक है। अगर आपका फोन एमआई का नहीं है तो आपको ये सब परमिशन नहीं देना है, ठीक है। अब जैसे ही दोस्तों मैं अपने नाम पर क्लिक करूंगा व्हाट्सअप ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर व्हाट्सअप ओपन हो रहा है। अगर आपको यहाँ पर कोई और एप्लीकेशन सेट करना है तो आपको दोबारा से एप्लीकेशन में जाना है, यहाँ पर एक्शन ऑन विजिट क्लिक पे जाना है। अब यहाँ पर आप कोई और एप्लीकेशन अगर सेट करना चाहते हैं तो वो भी आसानी से कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कोई और एप्लीकेशन यहाँ पर चूज कर लेता हूँ, जैसे कि यहाँ पर हम कर लेते हैं, यहाँ पर कोई एप्लीकेशन में सर्च कर लेता हूँ दूसरी वाली, यहाँ पर हम कर लेते हैं गैलरी को, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर मैं नाम पर क्लिक करूंगा तो गैलरी ओपन हो जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं गैलरी यहाँ पर ओपन हो चुकी है। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, व्हाट्सएप फेसबुक पर ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। अगर दोस्तों आपको इसे यहां से हटाना है तो आपको एक सेकंड के लिए नाम पर क्लिक करना है और आपको यहां से रिमूव कर देना है, तो ये हट जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Thank you.